शास्त्रीय संगीत जो विधा है, ये ऐसी विधा है जहाँ की अगर हारमोनियम, तबला, तानपुरा पकड़ लिया आदमी तो बंदूक, पिस्तौल, राइफल नहीं उठाएगा।
के के पाठक सर जो निर्देश दिए हैं कि बच्चे अभी स्कूल जाएँगे तो सारे बच्चे स्कूल जाते हैं, ये अच्छी बात है। और स्कूल जैसे ही ख़त्म होता है सारे बच्चे यहाँ, हमारे यहाँ फर्स्ट हाफ में बच्चे बहुत कम रहते हैं, लेकिन स्कूल के बाद ही सब बच्चे यहाँ पे आते हैं। और ज़्यादा
कोई कला से जुड़ा हुआ व्यक्ति है तो निश्चित रूप से वो अपराध और गलत प्रवृत्ति की ओर नहीं जाएगा।
है कि कोई भी चीज़ हो, फिजिकल और मेंटल दोनों तरह का चीज़ों को लेते हुए हम लोग बच्चों को सिखाते हैं।
हम अभी खड़े हैं किलकारी संस्थान के कंपाउंड में और यह संस्थान काफ़ी जाना पहचाना है, एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ के लिए लगातार काम कर रहा है और आज यह संस्थान खाली पड़ा हुआ है, चूँकि जो के के पाठक का निर्देश आया है तो उसके बाद कहा जा रहा है कि बच्चे स्कूल जाना ज़्यादा ज़रूरी समझ रहे हैं और यहाँ अब थोड़ा सा स्कूल के बाद आ रहे हैं। तो अभी का नज़ारा हम आपको दिखाना चाह रहे हैं। ये देख लीजिए, अभी टाइम आपका लगभग बारह बज रहा है, लेकिन अभी जो प्रभाव है वो के के पाठक जी का प्रभाव पूरी तरह से यहाँ दिख रहा है। लेकिन ऐसा नहीं है कि जैसे स्कूल में छुट्टी होती है तो उसके बाद जानकारी दी गई कि बच्चे यहाँ फिर आते हैं और काफ़ी कुछ सीखते हैं। हमारे साथ यहाँ संचालक टीम के कुछ लोग मौजूद हैं, हम इनसे बात कर रहे हैं। अब में क्या प्रभाव पड़ गया है के के पाठक के निर्देश का?
के के पाठक सर जो निर्देश दिए हैं कि बच्चे अभी स्कूल जाएंगे तो सारे बच्चे स्कूल जाते हैं, ये अच्छी बात है। और स्कूल जैसे ही ख़त्म होता है सारे बच्चे यहाँ, हमारे यहाँ फर्स्ट हाफ में बच्चे बहुत कम रहते हैं, लेकिन स्कूल के बाद ही सब बच्चे यहाँ पे आते हैं। और ज़्यादातर बच्चे हम लोग संडे को कवर करते हैं। बच्चे को भी बोलते हैं पढ़ाई भी ज़रूरी है, सीखना भी ज़रूरी है, पढ़ करके संडे को यहाँ पे इस टाइम में बहुत ज़्यादा बच्चे रहते हैं। तो अभी दोनों मैनेज कर रहे हैं। अभी किलकारी में बहुत सारा कंपटीशन का आयोजन किया जा रहा है। अभी फ़िलहाल युवा उत्सव का आयोजन हो रहा है, जिसमें किलकारी पूर्णिया के भी कुछ बच्चे भाग लिए हैं। एग्ज़ाम दे करके हम लोग वहाँ संचालक से बात किए, रिक्वेस्ट किए कि एग्ज़ाम दे करके बच्चे आएंगे तो थोड़ा सा टाइम का ये दे दीजिए, रिबेट दे दीजिए। तो उन्होंने भी समझा और बच्चे वहाँ भी पार्टिसिपेट कर रहे हैं। ऐसा नहीं है यहाँ पर अभी बच्चे नहीं हैं, बट बच्चे ऑनलाइन भी घर से भी क्लास कर रहे हैं स्कूल के बाद।
अच्छा, तो यहाँ मुख्य रूप से किन किन चीज़ों पर आप लोग ध्यान देते हैं?
यहाँ देखिए, हम लोग हर तरह के चीज़ों पे लेते हैं। खे सब चीज़ बच्चे क्राफ्ट सीखते हैं, संगीत सीखते हैं, डांस, म्यूजिक जो भी है सब सीखते हैं। उसके साथ साथ में हम लोग स्पोर्ट्स को भी रख रखे हुए हैं कि कोई भी चीज़ हो, फिजिकल और मेंटल दोनों तरह का चीज़ों को लेते हुए हम लोग बच्चों को सिखाते हैं।
तो अभी जो आने का टाइम है बच्चों का, वो जो यहाँ चलकर आते हैं तो वो बारह बजे के बाद ही आ पाते हैं?
जी। अ, नहीं, बारह बजे नहीं, तीन बजे के बाद ही आते हैं, क्योंकि दो बजे तक उन लोगों का स्कूल रहता है। स्कूल के बाद लोग नाश्ता वास्ता करके, मतलब खाना पीना खा के फिर आते हैं बच्चे शाम में। शाम में बच्चे लेट तक रहते हैं, छः बजे तक यहाँ बच्चे रहते हैं।
अच्छा, ये के के पाठक के निर्देश से पहले का क्या आलम था यहाँ का?
जब निर्देश से पहले बच्चे अभी भी आते थे, स्लम के बच्चे तो दिन में भी आ जाते हैं, जो बच्चे स्कूल नहीं जाते वो दिन में आते हैं, लेकिन हम लोग जो बच्चे स्कूल नहीं भी जाते हैं उनको भी प्रोत्साहित करते हैं स्कूल जाने के लिए। स्कूल में हम लोग एडमिशन करवाते हैं और अभी पहले बच्चे दिन में जाते थे, अभी नहीं आ रहे, कम आ रहे हैं।
बहुत कम कैसे बच्चे आ रहे हैं जो कि स्कूल में जिसका एडमिशन नहीं है या फिर
हाँ, जो बच्चे स्कूल में एडमिशन नहीं है वो बच्चे दिन में आते हैं स्कूल टाइम में, बट हम लोग कोशिश करते हैं, उनको प्रेरित करते हैं स्कूल जाने के लिए। तो कहा जाए तो हाफ टाइम बाद ही ज़्यादा बच्चे आते हैं। अभी देखिए क्लास में भी बच्चे ना के बराबर हैं।
नहीं के बराबर है।
जी।
तो अच्छा ये बताइए मैम कि अभी जो आपके बच्चे हैं वो किन किन विधाओं में कहाँ कहाँ पार्टिसिपेट कर रहे हैं, क्या अभी कुछ हो रहा है एक्स्ट्रा?
जी। हाँ, अभी देखिए जैसे अब अभी मैंने बताया थोड़ा देर पहले कि युवा उत्सव प्रतियोगिता चल रहा है, तो कल क्राफ्ट का था, मूर्ति कला और पेंटिंग के बच्चे, फोटोग्राफी के बच्चे ने भाग लिया वहाँ पे। और आज और एकल डांस, एकल संगीत भी लिया और आज ग्रुप वाले बच्चे सब भाग ले रहे हैं। ग्रुप संगीत, लोक संगीत पार्टिसिपेट कर रहे हैं और ग्रुप में डांस में पार्टिसिपेट कर रहे हैं बच्चे।
अच्छा, यहाँ आने वाले बच्चों को क्या एडमिशन कराना पड़ता है या फिर कैसे आ सकते हैं कोई?
यहाँ पे एक नॉमिनल चार्ज है, दस रुपया चार्ज लगता है बच्चों का एडमिशन चार्ज, एक आधार कार्ड को कॉपी। बच्चे कोई भी ऐसा प्रमाण पत्र लेके आए जिसमें कि उनका एज प्रूव हो, क्योंकि यहाँ पे आठ साल से लेके चौदह साल तक के बच्चों का ही एडमिशन होता है। तो वो बच्चे आते हैं, दो फोटो और दस रुपया बस एक। और ये बस सिर्फ इसलिए लिया जाता है ताकि बच्चों को लगे कि नहीं हम पैसे दे के एडमिशन ले रहे हैं।
एडमिशन ले रहे हैं, एक उनके दिमाग में एक मैसेज रहे
जी। हाँ, एक वैल्यू उनको मतलब लगे। ऐसे क्या होता है ना कि जब फ्री का होता है तो लोग को लगता है कि फ्री में है, तो वो चीज़ ना फील हो, ये इसलिए हम लोग लेते हैं।
तो इसलिए ये अच्छा ये हो रहा है।
जी।
अच्छा ये बताइए कि जैसे आप लोग उन बच्चों को पढ़ाते हैं तो फिर आप लोग कैसे इसको मैनेज कर लेते हैं?
अ, हम लोग
कहने का हमारा मतलब ये है कि आप बच्चों से तो फ़ी लेते नहीं हैं और फिर आप इतना बड़ा संस्था चला रहे हैं तो फिर कैसे होता है ये सब?
जी। जी, ये शिक्षा विभाग की संस्था है। एजुकेशन डिपार्टमेंट हम लोग को पैसा देती है, फंड देती है बच्चों के एक्टिविटी के लिए, बाकी चीज़ों के लिए, तो हम लोग उसी से सब बच्चों को सब चीज़ प्रोवाइड करवाते हैं, उसी फंड से।
उसी से उसी से। आ, कितने लोग हैं आप लोग यहाँ जो अलग अलग विधाओं के, जैसे कोई नाटक के हैं?
जी। यहाँ दस विधाओं का अभी ट्रेनिंग चल रहा है कंटिन्यू, जिसमें नाटक है, लोक संगीत है, शास्त्रीय संगीत है, एथलेटिक्स है, कराटे है, क्राफ्ट है और भी सारे विधाएँ हैं, तो वो सब बच्चों का एडमिशन।
कोर्स कंप्लीट होने के बाद आप लोग सर्टिफिकेट भी प्रोवाइड करते होंगे,
जी हाँ, कोर्स कंप्लीट होता है तो हर ईयर एक एग्ज़ाम होता है, हम लोग एग्ज़ाम देते हैं और उसके बाद एक सर्टिफिकेट बच्चों को दिलवाते हैं।
तो उस सर्टिफिकेट का कितना वैल्यू रहता है, मतलब वो कहीं यूज कर सकता है बच्चे या नहीं?
हाँ, वो सर्टिफिकेट से एक तरह से उनका एक रिज्यूमे बिल्ड हुआ। जब भी कहीं अगर वो आगे चलकर कुछ ट्रेनिंग दे सकते हैं उस सर्टिफिकेट के आधार पर। किसी स्कूल में एडमिशन में तो नहीं, बट उनका स्किल डेवलपमेंट होता है, तो उस सर्टिफिकेट के आधार पर वो टीचर बन सकते हैं या फिर किसी फॉर्म में दे सकते हैं।
अच्छा, सबसे बड़ी बड़ी बात है कि उसका जो स्किल है वो डेवलपमेंट कर जाता है, कि उसके आधार पे एक सर्टिफिकेट भी उनके पास रहता है कि मैंने यहाँ
जी जी जी। हाँ हाँ, और सिर्फ सर्टिफिकेट के लिए ही नहीं, हम लोग बच्चों को यहाँ ट्रेनिंग देते हैं, एक पाथ देते हैं कि जब चौदह साल जब ख़त्म हो जाता है उसके बाद वो किस जिस में जिस करियर में अच्छा करते हैं, मतलब जिस फील्ड में वो बेहतर करते हैं उसकी जानकारी देते हैं कि इंडिया लेवल पर, स्टेट लेवल पे कौन सा स्कूल कौन सा कॉलेज में बेस्ट पढ़ाई होता है, वो सब की एक तरह से करियर पाथ भी हम लोग ये करते हैं।
अच्छा, आप करियर करियर गाइड भी आप लोग कर देती हैं।
जी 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 जी।
अच्छा, आप लोग जब बच्चे यहाँ आते हैं तो आप लोग को ये महसूस हो जा रहा होगा कि चूँकि कई विधाओं में आप लोग काम करती हैं, तो इन बच्चों को किस क्षेत्र में आगे बढ़ने के लिए प्रेरित किया जाए, ये आपको समझ में आ जा रहा होगा कि बच्चों का टैलेंट देखते हुए।
जी। हाँ। जी, जैसा कि मैंने बोला करियर पाथ वही है कि जो बच्चे तीन से चार साल तक सीखते हैं तो हम लोग को एक से दो साल के बाद ये पता चल जाता है कि बच्चे किस फील्ड में ज़्यादा बेहतर करेंगे। जब वो सिक्सटीन के अप्रॉक्स में रहते हैं तो उस समय हम लोग करियर पाथ पे ज़्यादा ध्यान देते हैं, उस सब्जेक्ट के बारे में जानकारी देते हैं, कॉलेज के बारे में, फ़ी के बारे में, हर एक चीज़ के बारे में, ताकि वो वो अपना करियर उसमें अच्छा बेहतर बना सके।
अच्छा बना सके।
जी।
क्या नाम है मैम आपका?
जी, मेरा नाम शिखा कुमारी है, मैं यहाँ सहायक लेखा पदाधिकारी के तौर पे कार्य करती हूँ। और जी नहीं, मैं टीचर नहीं हूँ।
और कुछ पढ़ाती भी हैं बच्चों को?
एक्चुअली जैसे मैंने बताया कि मैं अकाउंट्स देखती हूँ यहाँ पे।
अच्छा, अकाउंट्स भी, सिर्फ अकाउंट्स रखती हैं।
जी।
सर आप टीचर हैं शायद?
जी, मैं शास्त्रीय संगीत का प्रशिक्षक हूँ यहाँ, अमरनाथ झा मेरा नाम हुआ।
जी जी। तो सर ये बताया जाए कि बच ये संगीत सीखने वाले बच्चों की संख्या कितनी है यहाँ?
फ़िलहाल अभी 25 शास्त्रीय संगीत में एडमिशन है और लगभग 60 के लोक संगीत में है। तो 25 बच्चे हैं जिसमें कि लगभग 15, 16, 17 बच्चे रेगुलर आते हैं, 17 बच्चे रेगुलर आते हैं। कुछ बच्चे हैं जो कभी नहीं भी आते हैं, कभी एक महीना नहीं आए, फिर अगले महीना आए, फिर अगले महीना। चूँकि ये अभी तक लोगों के मन में है कि ये एक्स्ट्रा करिकुलम की चीज़ें हैं, इसको मुख्य विषय, मुख्य करियर के रूप में लोग नहीं लेते हैं। इन चीज़ों को अभी भी हमारे यहाँ यही समझते हैं कि एक्स्ट्रा करिकुलम की चीज़ें हैं और समय मिलेगा तो जाएंगे। अभिभावकों में भी अभी यही प्रवृत्ति है।
यानी कि एक समझता है क्या कि वो मनोरंजन का चीज़ है,
मनोरंजन बिल्कुल यही समझते हैं,
तो टाइम मिलेगा मनोरंजन का तो मनोरंजन करेंगे।
तो तो जाएंगे, बच्चों को भेजेंगे। यद्यपि इन दो सालों में जब से शुरू हुआ है तो अब कुछ बच्चे ऐसे हो रहे हैं जो रेगुलर आते हैं, जिनको लगता है कि यहाँ से कुछ बातें बन सकती हैं, यहाँ से हम आगे बढ़ सकते हैं।
अच्छा सर, ये आप जानना चाहिए, जिस तरह से आपने कहा कि क्लासिकल संगीत आप सिखाते हैं, समाज में अभी क्लासिकल संगीत सीखना ये लगता है कि एक ज़रूरी का चीज़ है?
देखिए, एक तो कोई भी कला कला क्षेत्र ऐसा है कि अगर कोई कला से जुड़ा हुआ व्यक्ति है तो निश्चित रूप से वो अपराध और गलत प्रवृत्ति की ओर नहीं जाएगा आम तौर पे। खास करके शास्त्रीय संगीत जो विधा है, ये ऐसी विधा है जहाँ की अगर हारमोनियम, तबला, तानपुरा पकड़ लिया आदमी तो बंदूक, पिस्तौल, राइफल नहीं उठाएगा। ये तय बात।
लेकिन इसका लाभ भी तो होना चाहिए।
लाभ बिल्कुल है। आज आप, आज से पच्चीस पच्चीस तीस साल पहले कुछ स्थिति दयनीय हुई थी।
हारमोनियम तबला चलाने से, हाँ बताइए।
आज के समय में सोशल मीडिया एक्टिव होने की वजह से अभी एक से एक प्रतिभा सामने आ रही है और वो जब डालते हैं, अपनी चीज़ों को डालते हैं, अपने कला को डालते हैं, हाथों हाथ लोग लेते हैं, उनका नाम बढ़ता है, उनकी पूछ बढ़ती है, उनको बुलाया जाता है, उनको प्रोग्राम मिलता है।
तो सर अभी देखा जा रहा है ये चीज़ कि ख़ास तौर से जो सुगम संगीत है, अब बाकी लोग ऐसे भी सोशल मीडिया पे कुछ गा लिया, लोगों को अच्छा लग गया तो वो वायरल हो जाता है, वो एक तरह से परिचित हो जाते हैं समाज में। आ, लेकिन जो शास्त्रीय संगीत है, जो एक विधिवत उसकी शिक्षा दी जाती है, वैसे लोग वायरल हो रहे हैं क्या?
देखिए, शास्त्रीय संगीत के लोग वायरल हों नहीं हों, जो फिल्मी गा लेते हैं, जो सुगम गा लेते हैं, वो शास्त्रीय गा लें ये आवश्यक नहीं है, पर जो शास्त्रीय गा लेंगे वो कुछ भी गा लेंगे। नींव जिसको कहा जाता है वो नींव शास्त्रीय संगीत ही है। अगर आप सारे गामा को नहीं जान रहे हैं तो आप कितना भी अच्छा ईश्वरीय then के वजह से गा लें, पर कहीं ना कहीं आपकी कमी अच्छे लोगों के सामने ज़रूर नज़र आ जाती है।
अच्छा अच्छा। अच्छा सर, एक चूँकि आप टीचर हैं तो थोड़ा सा एक सवाल सारे गामा पे कर लेते हैं। ये सर, ये सारे गामा जो मूल चीज़ है, एक हम कहते हैं कि एक वर्तनी है, अल्फ़ाबेट है संगीत का, ये सर ये कैसे इसकी शुरुआत हो गई और किन लोगों ने क्या सोचकर कैसे खोज किया इसका?
देखिए, हमारी शास्त्रीय शास्त्रीय मान्यता के अनुसार ये सामवेद की चीज़ है। संगीत सामवेद से आया है और सात स्वर जो हमारे ऋषि मुनि प्राचीन समय में थे, उन्होंने इन स्वरों की स्थापना की वीणा के तार पे। श्रुतियाँ अनंत हैं, श्रुतियों के आधार पे उन्हीं अनंत श्रुतियों में से बाईस श्रुतियों को पहचाना गया और हमारे शास्त्रकारों ने, हमारे ऋषि मुनियों ने, हमारे साधकों ने उन बाईस श्रुतियों में सात स्वर को मूल स्वर के रूप में, शुद्ध स्वर के रूप में खोजा और उनका नामकरण किया।
नहीं, ये सात ही क्यों, आठ दस क्यों नहीं?
आठ दस इसलिए नहीं क्योंकि मैंने पहले ही कहा कि आज के समय मशीन है, बहुत बारीक अंतर पता किया जा सकता है, मगर जबकि जब ये स्वरों की स्थापना की गई थी जिस ज़माने में, उस ज़माने में कान से ही सुन के उन बाईस श्रुतियों को पहचानने की, श्रुतियाँ अनंत हैं, बाईस श्रुतियों को उन्होंने पहचाना, जिसमें से सात स्वर शुद्ध स्वर और उनमें से दो अचल स्वर हैं, सा और प, बाकी सभी स्वर चल स्वर हैं, जिसके विकृत रूप कोमल या
लेकिन सर हम हमारा सवाल ये कि आखिर सात को पहचाना कैसे ये अस्थायी स्वर हैं?
उन्होंने कैसे पहचाना, ये तो मेरे बूते की बात नहीं है कि मैं बता सकूँ, क्योंकि हमारे ऋषि मुनियों ने आज से हजारों वर्ष पहले इसकी स्थापना की।
लेकिन अभी तो आपको लग रहा होगा ना कि इसका ये बेस है पहचानने का।
बिल्कुल। आज के समय में अगर हम इससे कुछ अधिक या कम करते हैं तो अनंत राग भी अनगिनत हैं, अनगिनत राग हैं।
हाँ नहीं वो तो है, चूँकि हमारे हमारा जो वैदिक ये चीज़ है इसमें सात है, लेकिन और जब वेस्टर्न कंट्री के म्यूज़िक में जाते हैं तो कहीं छः हैं, कहीं उससे कम है, कहीं ज़्यादा है, लेकिन हमारे यहाँ सात है।
तो सात स्वर, आप सप्तऋषि हैं, सप्तगंगा हैं, सात का महत्व है हमारे यहाँ। और कानों के द्वारा उस ज़माने में सात स्वर को पहचाना गया, और सात ही नहीं है, मैंने कहा कि सात शुद्ध स्वर हैं और पांच विकृत स्वर हैं, तो बारह स्वर को की स्थापना की गई। बीना के तार पे बाईस इंची की बीना की तार होती, उसके उसी के मध्य उनको
लेकिन हमारा सर सवाल वही था जिसका आपने कहा कि वो ऋषि मुनि जाने। हमारा सवाल ये था कि आखिर किस आधार पे कैसे प्रैक्टिकल करके उन्होंने इन चीज़ों को, मूल चीज़ों को अलग किया?
साधना के बल पे, साधना के बल पे। जैसे अभी हम यहाँ खड़े हैं और यहाँ गाड़ियाँ जा रही हैं, हॉर्न की आवाज़ आती है, चिड़िए की आवाज़ आती है, पक्षी की आवाज़, जानवर की आवाज़, तो वैसे ही सात पक्षी और जानवरों के स्वरों को लेके उन्होंने उस आधार पे स्वरों की स्थापना की।
यानी कि कहने का मतलब यह है कि जो स्वर है वो सात प्रकार के मूल चीज़ हैं, उसको मिक्स करके अलग अलग कई बनाया जा सकता है।
मूल चीज़ है प्रकृति, प्रकृति से लिया गया है। और हमारे शास्त्रकारों ने, हमारे ऋषि मुनियों ने सिर्फ सात स्वर की मान्यता दी और पांच विकृत स्वर की मान्यता दी, बारह स्वर को लेकर ये अनंत। अब आप कहेंगे कि क्यों आखिर इसी में क्यों, तो ये ये एक बहुत समझने की बात है कि श्रुतियाँ, मैंने कहा कि श्रुतियाँ अनंत हैं, बाईस श्रुतियों को पहचाना गया और बाईस श्रुति पर में से बारह श्रुतियों को पहचान के उस पर सारे ग म सा, दो रे, दो ग, दो म, प, दो ध, दो नी, इनको स्थापित किया, शुद्ध स्वर और विकृत स्वर।
अच्छा। जी।
तो इनको और हर स्वर को लगाने का तरीका, अब जैसे मान लिया जाए कि कोमल ऋषभ है, कोमल रे है, रे का नाम ऋषभ है, कोमल ऋषभ है, कोमल ऋषभ को अन, अनेक राग में लगते हैं। वो सुबह के राग में भी लगते हैं, दिन के राग में भी लगते हैं, शाम के राग में, अलग अलग, मगर सभी के रे को लगाने की श्रुति की अंतर होती है और वही अंतर।
हाँ उसका तो सही बात है, अंतर होती है। अच्छा सर, एक लास्ट सवाल कर लेते हैं आपसे।
जी,
ये भी कहा जा रहा है कि जब क्लासिकल संगीत में कुछ ऐसे राग हैं जिससे बारिश करवाया जा सकता है, बहुत सारा प्रकृति पर प्रभाव डाला जा सकता है, कि ये सत्य है?
ये अगर आपके पास समय है तो मैं थोड़ा एक्सप्लेन करूँ इस पर, और कुछ सवाल आपसे शॉर्ट में भी करूँ तो भी कुछ सवाल आपसे भी पूछना पड़ेगा।
हाँ सर, थोड़ा थोड़ा शॉर्ट में, शॉर्ट में सर। जी सर,
एक बहुत बड़ी बात आप मान लीजिए, ठीक है, ये हो सकता है कि इसमें एग्जैजरेशन हो, इसमें बढ़ा के चढ़ा के कहा गया हो, मगर प्रभावित करती है। इसका छोटा सा उदाहरण, अभी अगर आपको मैं ज़ोर से कुछ अपशब्द कहूँ, आपका कान लाल हो जाएगा, आप अपने अंदर गमरी महसूस करेंगे, प्रभाव पड़ेगा।
जी सर, चेहरा पे प्रभाव पड़ेगा उसका।
और अगर बहुत आनंददायक बात होती है तो रुआ खड़ा हो जाता है आनंद से, पुलक जाता है शरीर। ठीक है, ये प्रभाव किस चीज़ का है? स्वर और शब्द का। इसी स्वर और शब्द के प्रभाव से आपका शरीर आनंदित भी हुआ और उद्वेलित भी हुआ। अब संगीत को जोड़ते हैं। एक संगीत आप बार बार सुनना पसंद करेंगे, फिल्म का ही संगीत छोड़िए, शास्त्रीय संगीत, फिल्म का ही संगीत, एक संगीत आप बार बार पसंद करेंगे सुनना, और एक संगीत बजने के साथ आप चाहेंगे बंद करो इसको, बहुत खराब लगता है हमको।
नहीं नहीं, ये प्रभाव तो ये ये प्रभाव ये प्रभाव तो सजीव चीज़ों पर पड़ता है, निर्जीव पे भी पड़ता है।
तो ये प्रभाव संगीत, ये स्वर और शब्द का जी नहीं, यही बात, यही बात मैं कह रहा हूँ। हम आप क्या हैं? प्रकृति। हम आप प्रकृति का पार्ट है, और ये पेड़ पौधे, जानवर, बादल, बिजली, जितनी भी चीज़ें हैं, रोशनी, ये प्रकृति है।
प्रकृति का एक पार्ट है। जी जी,
सवाल ये उठता है कि हमारी साधना कितनी है, कितने बड़े प्रकृति को प्रभावित करने के लिए। उदाहरण के तौर पे मेरी साधना बहुत छोटी सी, मेरे सुनने वाले सौ, दो सौ, चार सौ, पाँच सौ लोग ही मेरे प्रशंसक हैं, मगर पंडित जसराज के प्रशंसक करोड़ों में हैं। उनकी साधना प्रचंड थी, उनके करोड़ों प्रशंसक हैं। उतने बड़े प्रकृति को प्रभावित किया,
यानी कि कुल मिलाकर हम ये कह सकते हैं कि प्रभावित करता है।
प्रभावित करता है। और हो सकता है कि ऐसा ऐसा संगीत किया गया हो कि आग न लगी हो मगर जलन पैदा हुआ होगा शरीर में।
अच्छा सर, ये भी जानकारी मिल रही है कि बहुत जगह है जहाँ उपचार किया जाता है हॉस्पिटल में, वहाँ संगीत के माध्यम से भी, या फिर अगर ट्रीटमेंट का विधि कोई और भी हो, लेकिन अगर संगीत के साथ उसको जोड़ दिया जाए तो जो रिकवरी का रेट है वो ज़्यादा बढ़ जाता है।
जी बिल्कुल, संगीत
सही बात है ये क्या?
बिल्कुल बिल, बिल्कुल सही बात है। ये अब हम नहीं, ये हम मनुष्य के द्वारा नहीं, ये विज्ञान के द्वारा मानी गई बात है। विज्ञान मानती है कि आप गाय को सुनाइए वो आपको दूध बेहतर देगी, पेड़ पौधा को सुनाइए वो आनंदित होते हैं, पेड़ पौधे आनंदित होते हैं। ये आज विज्ञान कहती है, हमारा विज्ञान, हमारे शास्त्रीय संगीत के वैज्ञानिकों ने बहुत पहले कह दिया, स्वर विज्ञान कहा गया है इसको।
बहुत कह ले सर, थोड़ा नाम जानना चाहेंगे आप।
मेरा नाम अमरनाथ झा।
ये किलकारी के टीचर हैं और यहाँ किलकारी का जो अभी वर्तमान में स्थिति है वो आप समझ रहे हैं कि के के पाठक के प्रभाव के, के आदेश के बाद काफ़ी प्रभाव पड़ा है। बच्चे यहाँ आते हैं लेकिन स्कूल में छुट्टी होने के बाद, लेकिन यहाँ के टीचर से जो हम अभी बात कर रहे थे, एक संगीत के टीचर हमारे साथ थे, इन्होंने जिस तरह से कहा कि संगीत का इतना बड़ा प्रभाव होता है कि वो प्रकृति पर भी अपना छाप छोड़ता है। जिस तरह से आप वाणी बोलते हैं और आपके वाणी का प्रभाव किसी दूसरे व्यक्ति पर पड़ता है और आप उस तरह से रिएक्ट करते हैं, तो निश्चित रूप में संगीत भी उस तरह का एक गहन विद्या है, गहन चीज़ें हैं प्रकृति में, जिसका आप सही से अध्ययन करते हैं, सही से गहन करते हैं, उसका प्रभाव छोड़ना चाहते हैं तो निश्चित रूप में प्रभाव पड़ता है। कोशी आलोक के लिए सुमित के साथ मैं संजय कुमार।